आखिर ये इतनी बेइज्जती क्यों की जा रही है भारत के सत्रह करोड़ मुसलमानों से?
A I M I am के राष्ट्रीय अध्यक्ष और हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी जो संसद में भाषण दें या फिर सड़क पर बयान दें, उनके हर निशाने पर होती है BJP और मुद्दा होते हैं मुसलमान। इस बार भी ऐसा ही कुछ हुआ। मुद्दा भी देश के मुसलमानों से जुड़ा था और निशाना भी केंद्र में बैठी BJP सरकार पर ही लगाया जा रहा था। लेकिन क्यों? तो माजरा ये था कि दिल्ली के इंद्रलोक इलाके का एक वीडियो वायरल हो रहा था, जिसमें एक पुलिस वाला खाकी का रौब झाड़ते हुए नमाजियों पर लात बरसाते हुए दिखाई दे रहा है। बस फिर क्या, ये देखते ही ओवैसी का पारा हाई हो गया। उन्होंने आप देखा न ताव सीधा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से ही सवाल पूछ लिया। कहा कि आखिर भारत के सत्रह करोड़ मुसलमानों की इतनी बेइज्जती क्यों की जा रही है।
तो इससे साफ जाहिर हो रहा है कि किस तरह से मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक नफ़रत पैदा कर दी गई है। मैं पूछना चाहूँगा हमारे वज़ीर आज़म से, BJP के लोगों से कि बताओ वो जो मुसलमान जिसको आप हालत सजदा में नमाज में था, जिसको लात मार मारा गया है, जिसकी बेइज्जती की गई है, उसका ताल्लुक़ किस परिवार से है? किस परिवार से है वो, किसके ख़ानदान से है बताओ। आखिर ये इतनी बेइज्जती क्यों की जा रही है भारत के सत्रह करोड़ मुसलमानों से?
ओवैसी तो BJP पर बरसे ही, अखिलेश के नेता भी BJP पर हमलावर हो गए। मुरादाबाद से सपा सांसद एस टी हसन ने कहा कि BJP की शय पर ही पुलिस मुसलमानों के साथ ऐसा सलूक कर रही है। साथ ही साथ वो आरोपी पुलिस वाले के खिलाफ निलंबन की कार्रवाई से खुश नहीं दिखे। उन्होंने कहा उसकी जगह जेल में होनी चाहिए।
इबादत करते हुए इंसान के ऊपर इस तरह से पीछे से लात मार दी जाए, ये दर्शाता है कि हमारी पुलिस कितनी बेकाबू हो चुकी है और किस लिए हुई है। सिर्फ मुसलमानों के मामले में क्यों बेकाबू होती हैं? उसके ख़िलाफ़ सख्त धाराओं में चालान होना चाहिए, उसको जेल में सलाखों के पीछे भेजना चाहिए, तभी ये ट्रेंड कहीं ना कहीं सही हो पाएगा।
जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है, वैसे वैसे विपक्ष BJP को घेरने का कोई मौका हाथ से छोड़ना नहीं चाहता। ऐसे में दिल्ली में नमाजियों से बदसलूकी के वायरल वीडियो को लेकर सोशल मीडिया से लेकर सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है। हर एक विपक्षी नेता इसे मुद्दा बनाकर मुसलमानों का वोट साधने की कोशिश में है। इस वीडियो ने कहीं ना कहीं BJP की चुनावी तैयारियों में अड़चन जरूर डाल दी है। अब इससे BJP कैसे निपटेगी, लगता है इसका इलाज भी पार्टी के चाणक्य ही निकालेंगे।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।